आज मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान से चिवड़े की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे मैंने बनाया है सूजी से। बहुत ही आसान सी रेसिपी और बहुत ही स्वादिष्ट चिवड़ा बनता है। साथ ही आप इसे स्टोर कर कर लंबे समय तक रख भी सकते हो। और ये जो चिवड़ा है बहुत ही खस्ता, बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये जो चिवड़ा है हम सूजी से बना रहे हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर ज़रूरत होगी सूजी की। तो सूजी हमें यहाँ पर बिल्कुल बारीक वाली यूज़ करना है। जिस सूजी का हम हलवा बनाते हैं ना, बस वही वाली सूजी हमें यहाँ पर लेना है। तो चलिए सूजी को मैंने साइड में रख दिया है। अब मैंने यहाँ पर एक बर्तन लिया है, इसके अंदर हम डाल देते हैं एक कप और एक चौथाई कप पानी, यानी मैंने यहाँ पर सवा कप पानी डाला है इस बर्तन में। इसी के साथ डाल देते हैं थोड़ा सा नमक, लगभग आधी छोटी चम्मच। और अब हम यहाँ पर डाल देंगे दो छोटी चम्मच तेल। तो तेल मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ Disano Extra light olive oil. तो फ्रेंड्स, सूजी और पानी के लिए आप घर का कोई भी बर्तन सेट कर सकते हो, बस उसी नाप से आपको यहाँ पर सूजी और पानी लेना है। तो चलिए इस बर्तन को उठा के रख देते हैं गैस पर और पानी में हम यहाँ पर बढ़िया से बॉईल आने देंगे। पानी हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, बस पानी में एक अच्छा सा बॉईल आ जाए तब तक हम यहाँ पर पानी को गर्म करेंगे। आप देख सकते हैं पानी में यहाँ पर बॉईल आ चुका है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस बर्तन को अब हम नीचे उतार लेते हैं। तो अगर आप पानी को बहुत ज़्यादा देर तक गैस पर रखेंगे तो पानी की जो मात्रा है वो कम भी हो सकती है। तो चलिए अब जो हमने सूजी नाप के रखी थी ना, वो डाल देते हैं इस गर्म पानी के अंदर। तो अब हम इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए सूजी और पानी को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके ही आपको ये काम करना है, इस बात का आप ध्यान रखें। तो यहाँ पर जो आप स्पैचुला देख रहे हैं वो अगारो ब्रांड का है, क्योंकि अगारो ब्रांड का अभी मैंने पूरा यूटेंसिल सेट मंगाया है जो 24 पीस का है। तो इस वीडियो में आज मैं उसी का यूज़ करने वाली हूँ। तो चलिए इसे कवर कर देते हैं और कवर करने के बाद हम इसे साइड में रख देंगे जब तक हम यहाँ पर आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो गैस चालू करके गैस पे कढ़ाई रखी है। अब इस कढ़ाई के अंदर हम डाल देते हैं एक से डेढ़ बड़ा चम्मच तेल। तेल को हम यहाँ पर थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कुछ पीसेस बादाम के। तो मैंने यहाँ पर 10-12 बादाम और 10-12 ही मैंने काजू लिए हैं, जिनके मैंने पीस कर लिए हैं। आप चाहें तो साबुत भी डाल सकते हो। तो चलाते हुए इन्हें बढ़िया से फ्राई कर लेंगे जब तक इसका जो कलर है ना अच्छे से गुलाबी सा नहीं हो जाता। तो इस तरह से फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स जब हम चिवड़े में डालते हैं तो इनका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक कटोरी भरकर मखाना। इसी के साथ मैं यहाँ पर थोड़ी सी किशमिश भी डाल रही हूँ। तो तो ड्राई फ्रूट्स डालना टोटली आपके ऊपर है कि आप यहाँ पर कौन से ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हो, जो भी आपके पास हो या फिर जो भी आप पसंद करते हो उसी का आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। अगर आप चाहें तो यहाँ पर जो रोस्टेड चना दाल होती है ना, उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए ये थोड़े से फ्राई हो चुके हैं, तो अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। और अब इसी कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे यहाँ पर सिका हुआ पीनट यानी सिका हुआ मूंगफली का दाना, जिसका मैंने छिलका निकाल लिया है। तो आप देख सकते हैं ना, थोड़े छिलके निकले हुए हैं और थोड़े के छिलके मैंने ऐसे ही रहने दिए हैं, यानी थोड़े मैंने छिलके नहीं निकाले हैं।
तो इससे जो चिवड़ा है ना, दिखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ पर देखिए, इसे भी कुछ देर के लिए चला लेते हैं। वैसे ये सिके हुए हैं, लेकिन तेल में हम इसे कुछ देर के लिए चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पर कलर चेंज हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो चम्मच भरकर खसखस दाना यानी पोपी सीड्स। तो इसे भी चला लेंगे और पोपी सीड्स को भी थोड़ा सा यहाँ पर फ्राई कर लेते हैं। तो बहुत ही स्वादिष्ट चिवड़ा बनता है फ्रेंड्स। आने वाले फेस्टिवल पर आप इसे बना सकते हो या फिर बना के रख लीजिए। चलते फिरते कभी भी हल्की फुल्की भूख में आप इसे खा सकते हो, सफ़र में ले जा सकते हो, बच्चों को खिला सकते हो, क्योंकि ये घर पर बना हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये दोनों चीज़ें बढ़िया से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे करी पत्ता। तो करी पत्ता मैं यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ही डाल रही हूँ और आप भी करी पत्ता थोड़ा ज़्यादा ही डालें। करी पत्ते का जो टेस्ट है चिवड़े में बहुत ही बढ़िया आता है। तो करी पत्ते को आप बिल्कुल बारीक बारीक काट लीजिए, इसके बाद ही इसका यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर चलाते हुए करी पत्ते को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि जो करी पत्ता है ना अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, यानी अच्छे से कड़क हो जाए। तो करी पत्ते को धोने के बाद आप कुछ देर के लिए इसका पानी सुखा लीजिए और फिर काट कर यहाँ पर यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं करी पत्ता भी बढ़िया से फ्राई हो चुका है और ये सभी चीज़ें बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो चुकी हैं। तो चलिए अब हम यहाँ पर डाल देंगे ये ड्राई फ्रूट्स जो हमने पहले फ्राई करके रखे हुए थे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे भी बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो बहुत ही स्वादिष्ट हमारा ये चिवड़ा बनने वाला है। तो यहाँ पर देखिए इन सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमें यहाँ पर इसे फ्राई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच भरकर चाट मसाला, आधे चम्मच हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा मैं यहाँ पर नमक डाल रही हूँ, जिससे जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं ना उसमें नमक लग जाए, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालें। और दो चम्मच भरकर मैं डाल रही हूँ शुगर पाउडर। तो घर पर पिसी हुई चीनी का यूज़ किया है मैंने। अब इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें बढ़िया से फ्राई हो चुकी है। गैस का फ्लेम बिल्कुल ऑफ है। तो चलिए फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स को उठाकर साइड में रख देते हैं और इसी गैस के ऊपर मैं रख देती हूँ फिर से एक कढ़ाई। और कढ़ाई के अंदर तेल डालकर लो फ्लेम पे तेल को गर्म होने देते हैं जब तक हम यहाँ पर दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को उबाल कर ठंडा कर लीजिए और फिर इनका छिलका निकालने के बाद इस तरह से इन्हें ग्रेट कर लीजिए। तो चलिए आलू को मैंने यहाँ पर बढ़िया से कद्दूकस कर लिया है, कोई भी बड़े पीस इसमें नहीं है। तो चलिए अब जो ये सूजी है ना ये भी बढ़िया से पक चुकी है, क्योंकि हमने इसे कवर करके रखा था ना तो बढ़िया से सेट हो चुकी है। तो इस तरह से हम इसे मसलते हुए अच्छे से चिकना कर लेते हैं ताकि इसमें कोई भी लम्स हो ना वो ख़त्म हो जाए। तो आप चाहें तो थाली के ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लीजिए और हाथों को भी तेल लगा के ग्रीस कर लीजिए, फिर आप ये काम कीजिए। अब जो हमने आलू को कद्दूकस करके रखे हुए थे वो सारे आलू हम इसमें डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स आलू डालने से सूजी की जो सेव है ना बहुत ही खस्ता बनती है, एकदम क्रिस्पी सी बनती है। अब इस तरह से आलू को सूजी के अंदर हमें बढ़िया से मिक्स करना है। तो कुछ देर के लिए आप इसे इसी तरह से मसलते हुए मिक्स कीजिए ताकि सूजी और आलू एक साथ हो जाए।
तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा नमक का यूज़ कर सकते हो। वैसे मैं नमक पहले डाल चुकी थी, इसलिए मैं यहाँ पर नमक नहीं डाल रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोनों को बढ़िया से मैंने मिक्स कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर सेव बनाने वाली मशीन ली है तो इस तरह से इसके अंदर थोड़ा सा तेल लगा देते हैं। और जो सेव बनाने वाली बिल्कुल बारीक होल वाली जाली होती है ना, उसी का मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। इसको भी मैंने तेल लगा के थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है। अब हाथों को भी थोड़ा सा तेल लगा के चिकना कर लीजिए। तो चलिए अब इस डो को उठाकर हम डाल देते हैं सेव बनाने वाली मशीन में। तो हाथों से इसे थोड़ा सा और आप चिकना कर लीजिए। अब आप देख सकते हैं ना, हाथों पे बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, क्योंकि सूजी जो है हमारी बहुत अच्छे से अपने ही भाप में पक चुकी है। तो अब इस मशीन के अंदर हम ये डो रख देते हैं और इसके ऊपर इसका कैप लगाकर इसे अच्छे से पैक कर देते हैं। तो तेल को हमने यहाँ पर पहले से ही गर्म करने रख दिया था। तेल हमें यहाँ पर अच्छे से गर्म चाहिए, तभी हमें यहाँ पर सेव निकालनी है। तो आप देख सकते हैं ना, तेल यहाँ पर बहुत ही बढ़िया से गर्म हो चुका है। तो हमें यहाँ पर इतनी सेव डालनी है कि एक बार कढ़ाई में आसानी से आ जाए, बहुत ज़्यादा सेव आप यहाँ पर नहीं निकालें। तो गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और अभी हम इसे बिल्कुल भी नहीं चलाएंगे। इसमें ऊपर जितने भी बबल्स दिख रहे हैं ना, ये जब थोड़े कम हो जाएंगे इसके बाद हम इसकी साइड चेंज करेंगे। आप देख सकते हैं इसमें जितना भी झाग आ रहा था वो ख़त्म हो चुका है। इसके बाद उठाते हुए हम इसकी साइड चेंज कर देंगे और दूसरी तरफ से भी हम इसे इसी तरह से फ्राई होने देंगे। गैस का फ्लेम मैंने अभी भी हाई किया हुआ है, यानी पूरी सेव को हमें हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो चुकी है। तो चलिए अब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर बिल्कुल बारीक वाली जाली का यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो इस सेव को थोड़ी सी मोटी होल वाली जाली से भी निकाल सकते हो, क्योंकि ये थोड़ी सी श्रिंक भी होती है तेल में जाने के बाद। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही बढ़िया से सेव बनकर बिल्कुल तैयार है। तो बहुत ही सुंदर सा इसका कलर आया है और साथ ही बहुत ही क्रिस्पी भी है। तो मैं इसे निकाल देती हूँ किसी बड़े बर्तन में, क्योंकि जो अभी हमने ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे हुए थे ना, वो भी हमें यहाँ पर मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं कितनी खस्ता हमारे यहाँ पर सेव बनी है। आप चाहें तो इसे इस तरह से भी सर्व कर सकते हो। इसके ऊपर आप थोड़ा सा काला नमक और काली मिर्ची डाल दीजिए तो सूजी की बहुत ही बढ़िया सी सेव बनकर तैयार हो जाएगी। लेकिन आज हम chivda बना रहे हैं ना, तो ये सारे रोस्ट किए ड्राई फ्रूट्स हम इसमें डाल देते हैं और एक बार इन्हें बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो हल्के हाथों का यूज़ कीजिए क्योंकि ये बहुत ही खस्ता है। तो अब आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भरकर दो महीने तक स्टोर कर कर रख भी सकते हो। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए।